हेलो 9th class students, आप सबका स्वागत है definitesuccess pathshala के इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है अभिषेक कुमार और मैं लेकर आया हूं यहाँ पे Surface Areas and Volumes का पार्ट 2 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो बहुत ज़रूरी क्वेश्चंस जो कि मैं कवर करने वाला हूं पार्ट 2 में, जहां पे आपको देखने को मिलेगा वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, हेमिस्फीयर का surface area, curved surface area related questions, cone का curved surface area, volume related questions. तो 7 क्वेश्चन मैं कवर करूंगा इस वीडियो में, जहां पर आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिफरेंट वैरायटी के यहां पर सॉल्व करने हैं मेरे साथ में। अगर अभी तक किसी भी स्टूडेंट ने पार्ट 1 वॉच नहीं किया है तो वो most important questions chapter surface area and volume का पार्ट 1 जरूर वॉच कर ले। नीचे लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो definitesuccess pathshala एक बहुत प्यारा प्लेटफॉर्म जहां पे हम लोग ऑफलाइन तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट्स दे ही रहे हैं और अब हैं आपके साथ ऑनलाइन। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि आपको यहाँ पे मिल रहे हैं वो सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपको Maths में नीडेड है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो क्वेश्चन नंबर 1 हम यहाँ पर पिक कर लेते हैं। सवाल पहले में पूछा गया है कि द हॉलो स्फीयर, अब देखो स्फीयर बोला है और हॉलो बोला है, ठीक है। तो जब स्फीयर बोला है और हॉलो बोला है तो हमें यहाँ पे एज्यूम करके चलना है एक बॉल को। डन। अब हॉलो बोला है, हम आगे सवाल को पढ़ते हैं। इसमें इन्होंने कहा in which the circus motorcyclist perform his stunt. तो मौत का कुआं टाइप आप लोगों ने सर्कस देखा होगा, जहां पे एक बाइक वाला या कोई कार वाला एक पर्टिकुलर फ्रस्टम टाइप स्ट्रक्चर में या तो गाड़ी को ट्रेवल करवाता है या फिर स्फीयर में वो गाड़ी के स्टंट्स दिखाते हैं। तो यहाँ पर जो आपको फिगर दिया है वो एक स्फीयर दिया है और स्फीयर में स्टंट्स दिखाए जा रहे हैं। Has a diameter of 7 metre. अब इस स्फीयर का जो डाया है वो आपको 7 मीटर का दिया है। हम ले लेते हैं इसका रेडियस। तो बेसिकली रेडियस है इसके डायामीटर का जब हम डिवाइड बाय 2 कर देते हैं तो यहाँ पर रेडियस हमारा निकल के आएगा सेवन बाई टू, और क्योंकि यूनिट्स मीटर में चल रही हैं तो सेवन बाई टू मीटर हम आर को इसी फ्रैक्शन में लेके आगे सॉल्व करेंगे। Find the area available to the motorcyclist for riding. अब कितने एरिया में वो अपनी गाड़ी को मूव कर सकता है उस एरिया को कैलकुलेट करो। अब जब मैं एरिया की बात कर रहा हूं, गाड़ी मूव कर रही है, स्फीयर के अंदर हॉलो है और मोटरसाइकिलिस्ट अंदर स्टंट दिखाएंगे, तो यहां पर वो जो शेप बन रहा है वो कंप्लीट स्फीयर का एरिया अवेलेबल है। दैट मीन्स हम मूव करेंगे यहां पर टीएसए की तरफ, टोटल सरफेस एरिया बोल लीजिए या सरफेस एरिया बोल लीजिए स्फीयर के केस में। तो जैसा कि हमें पता है कि सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं surface area of sphere is equals to four pi r square. हमें सिर्फ इस रेडियस को यहाँ पे सब्सटीट्यूट करना है और हमारे सामने वो एरिया निकल के आ जाएगा जो एक मोटरसाइकिलिस्ट के लिए अवेलेबल है स्टंट्स दिखाने के लिए। डन। तो हमें यहाँ पे क्या-क्या गिवन था, अगर मैं गिवन वाला पार्ट लिख लूँ तो वो हमने लिख लिया, ठीक है। हमने जो फॉर्मूला यूज किया इस क्वेश्चन में, उस फॉर्मूले को हम टीचर को बॉक्स में डाल के यहाँ पर दिखाएंगे। डन। ड्राइंग बना के जरूर आना है। अब हम यहाँ पे वैल्यूज को जब यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये हो जाएगा 4 मल्टीप्लाइड विद 22 बाई 7 मल्टीप्लाइड विद, जब हम रेडियस की बात कर रहे हैं तो ये है 7 बाई 2 एंड 7 बाई 2। तो 4 पाई आर स्क्वायर फॉर्मूले में मैंने सिंपल वैल्यूज को सब्सटीट्यूट कर दिया और कुछ नहीं किया। देखिए ये जो 4 है ये दोनों 2 से यहाँ पर कैंसिल आउट हो गया, ये 7 से ये 7 कैंसिल आउट हो गया। मैं देख रहा हूं मेरे पास जो एरिया आ रहा है वो आ रहा है 22 मल्टीप्लाइड विद 7 मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे क्योंकि एरिया हमें बताना है तो वो मीटर स्क्वायर में हम एरिया देंगे, ये हमारा यूनिट्स रहेगा। 22 को जब हम 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये है 7 इंटू टू इज 14 कैरी 1 और 154 मीटर स्क्वायर। ये हमारा इस पर्टिकुलर स्फेयर के लिए सरफेस एरिया निकल के आया। तो यहाँ पे मैं एस डॉट ए लिख रहा हूँ, एस डॉट ए का मतलब है सरफेस एरिया। आंसर को हम बॉक्स में डालेंगे और प्रॉपर तरीके से, क्योंकि वर्ड प्रॉब्लम थी तो हम यहाँ पर लास्ट में एक स्टेटमेंट लिखेंगे और वो स्टेटमेंट आएगा answer that the sphere, the hollow sphere has the area which is equals to 154 meter square available for the motorcyclist for riding. Clear है? स्टेटमेंट फॉर्म में आप आंसर लिख कर आएंगे। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर छोड़िएगा, आपकी कमेंट्स का मैं वेट करता हूं, ठीक है। तो कोशिश करिए कि जैसे ही मैं क्वेश्चन दिखा रहा हूं तो आप वीडियो को पॉज करें, और जैसे आप वीडियो को पॉज करेंगे तो आपको यहां पर क्वेश्चन को खुद सॉल्व करना है। पहले कोशिश करिए खुद सॉल्व करने की, देन उसके बाद अगर आप सॉल्यूशन वॉच करते हैं तो ये आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 हो गया हमारा सॉल्व, क्वेश्चन नंबर 2 देखिएगा। A hemispherical dome of a building needs to be painted. पहला स्टेप, हमें पहला ही स्टेटमेंट ये बोल रहा है कि एक हेमिस्फेरिकल डोम है। तो हेमिस्फेरिकल डोम का मतलब आपको यहां पर पूरा बाकायदा तरीके से हेमिस्फीयर बनाते हुए उसको दिखाना है कि ये डोम है। जब हम हेमिस्फीयर की बात करते हैं तो यहाँ पे एक ही डायमेंशन होता है, वो है रेडियस। ठीक है, डायमीटर अगर आपको दिया है तो डिवाइड बाय टू कर देंगे। देखते हैं क्या दिया है। If the circumference of the base of the dome, circumference of the base of the dome, dome क्योंकि हेमिस्फीयर है, उसका बेस अगर आप देखें तो बेस में सर्कल लगा है, ये सर्कल का सरकमफ्रेंस आपको गिवन है। मैं यहां पे लिख देता हूं कि मुझे क्या गिवन है। गिवन पार्ट में हम यहां पर कहेंगे कि हमें बेस का सरकमफ्रेंस गिवन है। Circumference, circumference of base is equals to, ये आपको दिया हुआ है 17.6 मीटर। क्लियर है? आगे find the cost of painting it. अब मुझे इसको पेंटिंग करनी है। Given the cost of painting is rupees five per hundred centimetre square. हमें यहां पर जो यूनिट दी है वो बोला है for painting, cost of painting हमें दी है। कॉस्ट ऑफ पेंटिंग जो हमें दिया है वो बेसिकली एरिया वाइज दिया है। कॉस्ट ऑफ पेंटिंग हमें दिया है 100 सेंटीमीटर स्क्वायर को पेंट करने का जो कॉस्ट है वो है रुपीज फाइव। डन। पांच रुपए लगते हैं 100 सेंटीमीटर स्क्वायर को पेंट करने के लिए। ये हमें एरिया दिया है और हमें जो रेडियस दिया है वो मीटर्स में दिया है। दोबारा चेक कर लेते हैं। यस, जो हमें एरिया नहीं, हमें सरकमफ्रेंस दिया है। तो सरकमफ्रेंस मतलब हमें बाउंड्री दी है डोम की। डोम का जो बेस है सर्कुलर है, ठीक है, वो सर्कुलर बेस की जो आउटर बाउंड्री है सरकमफ्रेंस, वो हमें दी है। तो हमें जैसा कि पता है, हमें सबसे पहले तो क्या निकालना है, a hemispherical dome of a building needs to be painted. If the circumference of the base of the dome is this, find the cost of painting. तो द टू फाइंड, हमें क्या पता करना है, हमें पता करना है टोटल कॉस्ट ऑफ पेंटिंग। तो यहां पे लिख देते हैं total cost of painting the dome. Done. अब टोटल कॉस्ट ऑफ पेंटिंग, देखिए मैं हर एक स्टेप जानबूझ के लिख रहा हूं, उसके पीछे रीजन भी यही है कि आप लोगों के मार्क्स ज्यादातर यहीं पे कटते हैं, ठीक है। आप लोगों को पता ही नहीं रहता कि गिवन लिखना है, टू फाइंड लिखना है। कई बच्चे इस तरह के क्वेश्चंस को डायरेक्ट अटेम्प्ट करते हैं और मैं कहूंगा ये जो सवाल है तीन मार्क्स में आपको देखने को मिल सकते हैं आपके मेन एग्जाम में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, वैरायटी वैरायटी करवा रहा हूं मैं, ठीक है। तो वैरायटी इंपॉर्टेंट है, आप वैरायटी पे ध्यान दीजिए। अब अगर मैं यहाँ पे बोलूं कि यहाँ पे हर एक स्टेप कैसे लिखना है, इससे अच्छा मैं आपको लिख के प्रॉपर तरीके से समझाता जा रहा हूं, सो that आपको समझ आए कि कैसे रिप्रेजेंटेशन करना है। तो टीचर के सामने जब प्रेजेंटेशन अच्छा होगा कॉपी के अंदर तो हमें मार्क्स पूरे मिलेंगे। डन। तो प्रेजेंटेशन पे ध्यान दीजिए, गिवन लिखिए, टू फाइंड लिखिए, देन उसके बाद आप क्या फॉर्मूला यूज कर रहे हैं, उस फॉर्मूला को आप बॉक्स में बकायदा डाल के दिखाएं। तो एज वी नो, जैसा कि हमें पता है, एज वी नो हमें क्या पता है, हमें ये पता है कि सर्कल के सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या होता है। तो सरकमफ्रेंस का formula, circumference is equals to 2 pi r, ये फॉर्मूला होता है सरकमफ्रेंस का। जो सरकमफ्रेंस की वैल्यू दी है अगर वो मैं वहां डाल दूं तो यहां पे ध्यान दीजिएगा, सरकमफ्रेंस क्योंकि हमें 17.6 दिया है, which is equals to 2 multiplied with pi की वैल्यू 22 by 7 multiplied with radius हमें नहीं पता। इस फॉर्मूले से हमें ये फायदा मिलेगा कि हम आर कैलकुलेट कर लेंगे। डन। तो आर निकालने के लिए हम यहां पर कहेंगे कि ये आर यहीं पे छोड़ दीजिए, 717.6 के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और नीचे 2 मल्टीप्लाइड विद 22 आएगा। डन। अब हमें इसको करना है सॉल्व। ऊपर 17.6 में से अगर मैं डेसिमल रिमूव कर दूं तो डेसिमल रिमूव करने के कारण हमें यहां पर नीचे 10 मिलेगा। तो यहां पे लिख देते हैं 176 और ये ऊपर का डेसिमल नीचे 10 बन जाएगा। हमें कुल मिला के इसको सॉल्व करना है। हो गया हमारा काम, डन। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो 2 11 टाइम्स इज 22, 2 से इसको काटा तो 2 8 टाइम्स is 16 and again 2 8 times is 16, 11 से 88 कटेगा तो 8 बचेगा। तो जब 22 से 176 को काटा तो मेरे पास सिर्फ 8 बचा। 8 8 मल्टीप्लाइड विद 7 अपॉन 2 इंटू 10। डन। अभी 2 से जब 8 को काटेंगे तो 4 बचेगा और 4 इंटू 7 होता है 28। तो एक्चुअल यहाँ पे आंसर आना चाहिए आपका 28 बाई 10। तो रेडियस है हमारा 28 बाई 10 मीटर। और अगर आप रेडियस को डेसिमल में लिखें तो ये है 2.8 मीटर। डन। अब ये हमारा रेडियस है। मुझे तो टोटल कॉस्ट निकालना है, रेडियस हमारा मीटर में आया है, मैं क्यों ना इसको कन्वर्ट कर दूं सेंटीमीटर में, क्योंकि जब टोटल कॉस्ट निकालूंगा तब मुझे पेंटिंग का जो कॉस्ट 5 रुपए दिया है वो 100 सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए दिया है। क्वेश्चन में मुझे 100 सेंटीमीटर स्क्वायर बोला है, तो मेरे पास जो यूनिट्स होनी चाहिए वो सेंटीमीटर में होनी चाहिए। डन। तो यहां पे मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करते हैं, कन्वर्जन लिख देते हैं। एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, क्लियर है, ठीक है। अब 2.8 मीटर की जब मैं बात करूं तो रेडियस जो है ये सेंटीमीटर में आएगा, radius is equals to 2.8 इंटू हंड्रेड अगर आप करेंगे तो ये आएगा 280, तो ये आ जाएगा 280 सेंटीमीटर। रेडियस हमारा मीटर से कन्वर्ट हो गया किसके अंदर, सेंटीमीटर में। तो हर एक मीटर 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है। 2 मीटर का मतलब 200 सेंटीमीटर, 0.8 का मतलब 80, तो यहाँ पे 280 सेंटीमीटर हमारा रेडियस आएगा। अब हमें पेंटिंग कहाँ करनी है ये डिपेंड करता है। तो पेंटिंग जो आपको करनी है वो कर्व्ड सरफेस एरिया पे करनी है, क्योंकि जो डोम है वो डोम बेसिकली नीचे से सॉलिड नहीं है, हमें सॉलिड हेमिस्फीयर नहीं बोला है, हमें क्लियरली बोला है अ हेमिस्फेरिकल डोम। और डोम का मतलब एक इस तरह का ऊपर मंदिर या मस्जिद में आप देखेंगे तो ऊपर इस तरह की एक छत बनी होती है जो कि ऊपर से हल्की सी गुलाई में होती है। जब आप इनके अंदर जाते हैं तो आप नीचे से जब ऊपर की तरफ देखते हैं तो आपको वो हॉलो दिखता है, वो खाली होता है। तो हम यहाँ पे जो पेंटिंग करेंगे वो बेसिकली सीएसए वाला पार्ट होगा, कर्व्ड सरफेस एरिया पे हम लोग पेंट करेंगे। तो हमें इस हेमिस्फीयर का सीएसए निकालना है। चलिए मूव कर लेते हैं और इस हेमिस्फीयर का सीएसए निकालते हैं। तो सीएसए मतलब कर्व्ड सरफेस एरिया, पूरा वर्ड मैं यहां पे लिख लेता हूं। तो curved surface area, curved surface area of hemisphere, और इसका फॉर्मूला आपका यहां पर क्या होगा, तो ये होगा 2 pi r square. Curved surface area of hemisphere is 2 pi r square. पीछे आपको रेडियस जो मिला है उस रेडियस को उठा के यहां सब्स्टिट्यूट कर दीजिए। तो जब मैं यहां पर इसको सब्स्टिट्यूट करूंगा तो सीएसए हमें मिलेगा 2 multiplied with 22 by 7 multiplied with radius. Radius देख लेते हैं पीछे आके, तो शीट में पीछे आ जाते हैं और रेडियस हमारा जो सेंटीमीटर में था, तो 280 इंटू 280, तो 280 इंटू 280 यहां पर आएगा 280 मल्टीप्लाइड विद 280। क्लियर है? ये हमारा सीएसए सेंटीमीटर स्क्वायर में निकलेगा। तो यहां पर ये पूरा यूनिट सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। और ये जो एरिया मिल गया इसको हम फिर कॉस्ट निकालेंगे। चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो सेवन फोर टाइम्स होता है 28, तो ये होगा two into twenty eight, twenty two multiplied with seven into four is twenty eight, forty multiplied with two eighty.
इसको हमें सॉल्व करना है। तो ये two into twenty two is forty four, ठीक है, और फोर्टी फोर इंटू फोर अगर मैं करता हूं तो यहां पर ये फोर्टी का मल्टीप्लीकेशन देगा, four into four is sixteen, carry one, sixteen, one seventy six, सत्रह सौ साठ इंटू दो सौ अस्सी भी था तो ये दो सौ अस्सी मल्टीप्लाई होगा। चलिए टू एट्टी को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो दो जीरो को आप साइड कर दीजिए, रफ वर्क में वन सेवेंटी सिक्स को ट्वेंटी एट के साथ मल्टीप्लाई करके देख लीजिए। Six into eight is forty eight, four carry, again seven into eight is fifty six, plus four is sixty, zero six, eight one times eight plus two is ten, plus four is fourteen, तो यहां पे ये आ गया cross. Two into six is twelve, twelve का two carry one, two into seven is fourteen, fifteen, fifteen का फाइव कैरी वन, थ्री, तो ये आया आठ दो नौ चार, तो यहां पे ये आ गया फोर नाइन टू एट, और ये जो डबल जीरो था ये डबल जीरो मैंने एज इट इज लगा दिया। ये पूरा एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर में आया सी एस ए। क्या आया ये? तो ये हमारा आया है curved surface area of dome to be painted. यहां पे लिख देता हूं, therefore the curved surface area, the curved surface area to be painted, area to be painted, जिसको पेंट करना है वो हमने सेंटीमीटर स्क्वायर में निकाला। कितना? Four nine two eight double zero centimetre square. Clear है? चलिए अब जैसा कि क्वेश्चन में बोला है कॉस्ट, ठीक है, एज गिवन, लिखिए प्रॉपर तरीके से, as given for hundred centimetre square cost is rupees five, यही दिए। दैट मीन्स वन सेंटीमीटर स्क्वायर को पेंट करने का जो अमाउंट लग रहा है वो फाइव बाय हंड्रेड लग रहा है, रुपीज फाइव बाय हंड्रेड एक सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए। तो हम यहां पे लिखेंगे total cost of painting, total cost of painting is equals to four nine two eight double zero. इस एरिया को पेंट करना है, ये अमाउंट लग रहा है फाइव बाय हंड्रेड, तो फाइव बाय हंड्रेड ये हमारा टोटल कॉस्ट निकल के आएगा। ये दो जीरो से दो zero cancel out, five into eight is forty, zero four carry, five into two is ten, fourteen, fourteen का four carry one, five into nine is forty five, forty six, four carry, five into four is twenty, twenty plus four is twenty four.
तो ये आ गया चौबीस छह सौ चालीस रुपीज। मतलब पूरे डोम को जो पेंट करने का खर्चा आएगा वो आएगा चौबीस हजार छह सौ चालीस, twenty four thousand six hundred forty total cost of painting the dome, ये हमारा निकल के आ गया। तो आपने देखा ये एक डिफरेंट वैरायटी का क्वेश्चन, मैं कहूँगा तीन से चार मार्क्स का डेफिनेटली आपको देखने को मिल सकता है। इस सवाल में हमने सबसे पहले हमें क्योंकि रेडियस नहीं दिया था और हेमिस्फीयर हमें सिर्फ बोला था और हमें सरकमफ्रेंस दिया था, सरकमफ्रेंस से पहले रेडियस निकाला, तो मेरे ख्याल से दो मार्क्स तो यहीं पे आ गए आपके। फिर उसके बाद आपने ये रेडियस का यूज किया और आपने यहां पर सीएसए निकाला, ठीक है, नेक्स्ट दो मार्क्स और एक मार्क्स आपको यहां पे कॉस्ट निकालने का, तो मैं तो कहूंगा चार से पांच मार्क्स का भी बनता हुआ ये सवाल मुझे समझ आता है, ठीक है। अगर थोड़ा पेपर स्ट्रिक्ट रहा, स्ट्रांग रहा, लेंदी रहा, ठीक है, या क्वेश्चन कम हो गए ज्यादा मार्क्स का तो पांच मार्क्स का क्वेश्चन, अगर लेंदी बनाना है टीचर को तो ये क्वेश्चन तीन मार्क्स में डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा। सर क्वेश्चन नंबर वन कितने मार्क्स का हो सकता है? तो क्वेश्चन नंबर वन मैं डिस्कस कर लेता हूं, दो मार्क्स से ज्यादा का नहीं आएगा, तो क्वेश्चन नंबर वन दो मार्क्स। क्वेश्चन नंबर टू के लिए मैं कहूंगा तीन मार्क्स, चार मार्क्स, पांच मार्क्स, डेफिनेटली ये आपके लिए दिख सकता है सवाल, वैरायटी। अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। The height and the slant height of a cone. अब देखिए यहां पे मुझसे कोन बोला है, तो सबसे पहले तो आप कोन ड्रॉ कर लीजिए, और जब मैं कोन, कोन ड्रॉ करता हूं तो यहां पे बेसिकली तीन डायमेंशंस होते हैं। बेस में सेंटर से लेके सरकमफ्रेंस तक रेडियस बोलते हैं, ठीक है, वर्टाइसेस से लेके नीचे बेस तक जो परपेंडिकुलर ऑल्टीट्यूड है, परपेंडिकुलर है, उसको हाइट कहते हैं, और इसी पॉइंट से लेके यहां तक की जो दूरी है इसको तिरछी दूरी को हम लोग स्लैंट हाइट बोलते हैं, एल। तो ये तीन डायमेंशंस होते हैं। तो आपको अगर कोन बोला है तो कोन का ड्राइंग बनाना है, गिवन क्या है वो पूरी कहानी लिखनी है, आपको गिवन क्या है। तो जब मैं कोन में आऊंगा तो the height and the slant height, मुझे एच दिया है और एल दिया है, तो मुझे हाइट गिवन है, height of cone, height of cone, और मुझे स्लैंट हाइट भी दी है, स्लैंट हाइट ऑफ कोन ये भी गिवन है। तो यहां पर हाइट ऑफ कोन एच की वैल्यू मुझे क्या दी है, 21 सेंटीमीटर। सबसे पहले हाइट की बात हुई है, 21 centimetre. Slant height of cone मतलब मुझे एल की वैल्यू गिवन है, और वो कितनी गिवन है, तो वो गिवन है 28 सेंटीमीटर। ये रहा 28 सेंटीमीटर, ये मुझे गिवन है। हमसे बोल रहे हैं find the volume of cone, क्या पता करना है, to find volume of cone. तो हम यहां लिख लेते हैं वॉल्यूम ऑफ कोन।
अभी जब मैं वॉल्यूम ऑफ कोन की तरफ मूव करता हूं तो एज वी नो, जैसा कि हमें पता है, हमें यह पता है कि वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला क्या होता है। तो volume of cone is one by three pi r square h, यही होता है। अब इस फॉर्मूले के अंदर जो आपका आर है वो बेसिकली रेडियस है, जो कि आपको यहां पर नहीं गिवन। अब रेडियस नहीं दिया तो सबसे पहले मुझे रेडियस निकालना पड़ेगा। चलो रेडियस निकाल लेते हैं। तो ये फॉर्मूला मैं आगे चल के यूज करने वाला हूं। अब इस फॉर्मूले को लगाने के लिए मुझे आर चाहिए। आर कैलकुलेट करने के लिए मुझे पता है slant height is basically the hypotenuse. तो जब मैं इस ट्रायंग इस इस कोन को राइट ट्रायंगल के रूप में देखूंगा तो ये जो तिरछी लाइन है एल लेंथ, ये हाइपोटेन्यूज है। तो हाइपोटेन्यूज का square is equals to radius का square, base square plus altitude का स्क्वायर, मतलब h square, height of the cone, using Pytho theorem. तो ये क्या था? ये था पाइथो थ्योरम, बाकायदा टीचर को लिख के दिखाना है। पाइथो थ्योरम का यूज किया, उठाइए वैल्यू यहां पे सब्सटीट्यूट कर दीजिए। तो एल स्क्वायर मतलब 28 का square which is equals to R हमें नहीं पता, हाइट हाइट हमें 21 पता है तो 21 का स्क्वायर, डन। आर स्क्वायर निकालने के लिए मैं कहूंगा कि यहां पे 21 28 के पास चला जाएगा तो 28 स्क्वायर माइनस 21 स्क्वायर हो जाएगा, होएगा। आपको आइडेंटिटी पता है a square minus b square, वो आइडेंटिटी का यूज कर लीजिए, थोड़ा आसान हो जाएगा काम। आर स्क्वायर की वैल्यू आएगी 28 plus 21 multiplied with 28 minus 21, तो ये आ गया 9 और 4 मल्टीप्लाइड विथ 28 माइनस 21, 28 में से 21 गया तो 7 बचा। ये आर स्क्वायर की वैल्यू आई। तो आर यहां पे जो रेडियस निकल के आएगा वो आएगा root of 49 is 7, 7 root 7। अब पूरे यूनिट्स चल रहे थे सेंटीमीटर में, तो हमारा यहां पर जो रेडियस निकल के आया है इस कोन के लिए वो निकल के आया है सेवन रूट सेवन सेंटीमीटर। नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा प्लीज, और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए, तो रेडियस हमारे पास आ गया है, शीट ले लेते हैं। अब मेरे पास एक ऐसा कोन है जहां पर, एक ऐसा कोन है जहां पर आपके पास रेडियस भी है, एल भी है, एच भी है, आर की वैल्यू अभी आपने निकाली सेवन रूट सेवन, हाइट आपको दी हुई है, हाइट आपको कितनी दी है, तो ये आपको मेरे ख्याल से 21 दी थी, एच, एच आपको दिया है 21, तो एच हमें दिया है 21 सेंटीमीटर, ये हमें एच की वैल्यू दी है। अभी हमें क्या निकालना था, वॉल्यूम निकालना था, ये निकालना था, तो हमें निकालना था volume of cone. Volume of cone के लिए हम क्या करेंगे, तो हमारे पास फॉर्मूला था one by three multiplied with pi multiplied with radius का स्क्वायर मल्टीप्लाइड विथ हाइट। उठाओ वैल्यू यहां डाल दो, तो ये होगा one by three multiplied with twenty two by seven multiplied with radius is seven root seven multiplied with seven root seven multiplied with height is 21। Clear है? अब इसको सॉल्व करते हैं, तो देखिए 3 7 times is 21, 7 and 7 cancel out, क्या क्या बचा, 22 multiplied with 7 into 7 is 49, multiplied with root 7 into root 7 is 7। इसको सॉल्व करना है, चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो 49 into 7 कितना होता है, तो 22 multiplied with 7 into 9 is 63, 6 carry, 7 into 4 is 28, 28 plus 6 तो 30, 34, तो 343। अगेन मल्टीप्लाइड विद 22, तो 343 को जब मैं 22 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हमारा आ जाएगा 686। डन। ये 6, 6 6 और 12, 13 14, 14 का 4 कैरी 1, 15 15 का 5 कैरी 1 7, तो ये हमारी वैल्यू आएगी 7546। क्या निकल के आया, ये वॉल्यूम निकल के आया। रफ वर्क को यहां से हटा देता हूं, ठीक है, आप लोग मार्जिन बना के उसके सामने रफ वर्क करना। तो ये आ गया 7546, क्योंकि सारी यूनिट्स सेंटीमीटर में चल रही थी, किसमें चल रही थी, सारी यूनिट सेंटीमीटर में चल रही थी, पीछे देख ले, तो सारी यूनिट क्योंकि सेंटीमीटर में थी तो हमारा जो वॉल्यूम निकल के आएगा वो भी सेंटीमीटर में निकल के आएगा, सेंटीमीटर की पावर में 3 सेंटीमीटर क्यूब। क्लियर है? चलिए, तो आपने यहां पर वॉल्यूम निकाल लिया कोन का, बॉक्स में डाल दीजिए, सामने लिख दीजिए आंसर बाकायदा स्टेटमेंट फॉर्म में। The volume of the cone whose height is 21 centimeter and slant height is 28 centimeter has the volume of 7546 centimeter cube.
क्लियर है? थम्स अप जो दीजिए, वीडियो को लाइक जो करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर जो करिए। आपके एग्जाम में अगर आ रहा है तो दोस्तों ने अगर अभी तक तैयारी नहीं की है या उनको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट जानने हैं, तो अपने दोस्तों के साथ लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। डन। चलिए, हो गए टोटल तीन क्वेश्चन। आ जाते हैं फोर्थ क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, इस सवाल को देखना क्या कह रहा है। Monica has a piece of canvas whose area is 551 meter square. Monica के पास एक कपड़ा है, कैनवास बेसिकली यहां पे मैं कहता हूं एक मोटे कपड़े को, ठीक है, मोटा कपड़ा मतलब आपने देखा होगा टेंट बनाने के लिए आर्मी वाले जो यूज करते हैं उसको हम कैनवास बोल सकते हैं। टेंट हाउस बने हुए आपने देखे होंगे, आपने पैराशूट का कपड़ा देखा होगा, ठीक है। तो ऐसा कपड़ा जो कि मोटा होता है थोड़ा, जिसको यूज कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर टेंट बनाने के लिए या शेड बनाने के लिए, उसको कैनवास बोलते हैं। अभी यहां पे ही बोल रहा है कि मोनिका, एक करेक्टर का हमें नाम दिया है, एक बच्चा है Monica, has a piece of canvas. अब उसके पास कपड़ा है जिसका एरिया कितना है, एरिया आपको गिवन है 551 metre square. She uses it to have a conical tent. अब देखो यहां पे इस कपड़े का यूज करके उसको एक टेंट बनाना है जिसका शेप कैसा होगा, कोन जैसा होगा। तो कॉनिकल टेंट बनाना है, ठीक है, कपड़े का यूज करके। और जब मैं कोन की बात करूंगा तो यहां से यहां तक रेडियस होता है, ये आपकी होती है हाइट। डन। तो कोन की हाइट तीन डायमेंशंस होते हैं, और यहां से यहां तक जो ये तिरछी लाइन है इसको हम कहते हैं स्लेंट हाइट एल। डन। अब क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। तो have a conical tent made with a base radius of 7 metre. इनको जो कोन बनाना है उसका रेडियस बेस का 7 मीटर होना चाहिए, ये इन्होंने बोला है। तो आर आपको गिवन है। Assuming that all the stitching margin and the wastage incurred while cutting amounts to approximately 1 meter square. ये बोल रहा है ऐसा टेंट बनाते समय हमें स्टिचिंग करनी होगी, और स्टिचिंग करते समय क्योंकि कोन को वैसा शेप देते समय कुछ कपड़ा वेस्ट होगा, जो कपड़ा वेस्ट होगा वो एरिया है हमारे पास 1 मीटर स्क्वायर। मतलब कपड़ा जो खराब हुआ, जो कि इस कोन में टेंट बनाते समय नहीं लगा, ठीक है, वो कपड़ा 1 मीटर स्क्वायर एरिया है जो कि वेस्टेज है। डन। तो हमारे वो काम का नहीं है। डन। इसके बाद find the volume of the tent that can be made with it. तो मैं क्वेश्चन में लिख लेता हूं सबसे पहले गिवन पार्ट। अगर हम गिवन पार्ट में मूव करते हैं तो गिवन पार्ट में हमें बेस रेडियस दिया है, बेस रेडियस।
और बेस रेडियस क्योंकि हमें आर दिया है तो ये हमें सेवन मीटर का बेस रेडियस दिया है और हमें बाकी कुछ नहीं दिया। हाँ, हमें एरिया दिया है। तो एक चीज समझना, कपड़ा जब टेंट बनाने के लिए लगेगा तो टेंट तो सॉलिड नहीं बनेगा, टेंट हॉलो बनेगा, अंदर से हॉलो होगा, बेस में कोई कपड़ा नहीं लगेगा, ठीक है। वहां आप चादर या पेपर बिछा लेंगे, ठीक है, फिर उसके ऊपर आप आ, वहां पे वो हॉलो रहता है, मतलब बेस जो है वो भी खाली रहता है। तो ये जो टेंट है जो आपको बनाना है कैनवास का यूज करके, इसमें जो कपड़ा लग रहा है वो बेसिकली इसके सीएसए पे लग रहा है। अगर आप सीएसए देखें, कर्व्ड Surface एरिया देखें, कर्व्ड पार्ट पे लग रहा है, इसका टीएसए ना देखें। अगर आप टीएसए की तरफ जाते हैं तो फिर वहां पे बेस भी इंक्लूड हो जाएगा, क्योंकि मुझे बोला नहीं है कि टेंट बनाते समय वो कपड़ा बेस में भी यूज हुआ है, तो हम उसको दिमाग में नहीं रखेंगे। ये चीज क्लियर रखना। कई बच्चे यहाँ पे गलती करते हैं, वो टीएसए ऑफ कोन लगा देते हैं। मैं कहूंगा टीएसए ऑफ कोन नहीं लगेगा, यहाँ पे सीएसए ऑफ कोन लगेगा। तो गिवन पार्ट में हम कह रहे हैं कि सीएसए ऑफ कोन गिवन है, और सीएसए ऑफ कोन जो गिवन है वो बेसिकली जो कपड़ा कंप्लीट यूज हुआ है वो यूज हुआ है 551 मीटर स्क्वायर का। अच्छा, इन्होंने ये भी बोला कि स्टिचिंग के समय वन मीटर स्क्वायर वेस्ट हुआ है, तो 551 metre square minus one metre square कर दीजिए, तो जो कपड़ा लगा है एक्चुअली कोन बनाने के लिए सीएसए पे, वो लगा है 550 मीटर स्क्वायर। इस चीज का ध्यान रखना, 550 मीटर स्क्वायर का कपड़ा लगा है। 551 जो कपड़ा उसके पास था उसमें से वन मीटर स्क्वायर एरिया हट गया, तो इसलिए हमने माइनस वन मीटर स्क्वायर लिखा है। तो गिवन में मुझे ये है, ठीक है, टू फाइंड लिख लेते हैं, मुझे क्या बोला है पता करने के लिए। तो टू फाइंड की तरफ जब मैं जाऊंगा तो टू फाइंड में ये हमसे बोल रहा है find the volume of tent, volume of tent, volume of tent, done, draw कर देते हैं। चलो अभी वॉल्यूम ऑफ टेंट क्योंकि मुझे पता करना, देखना हमें फॉर्मूला पता है कि वॉल्यूम ऑफ टेंट का जो फॉर्मूला है वो होता है one by three pi r square h. है एक प्रॉब्लम यहां पर, क्या प्रॉब्लम है वो? वो प्रॉब्लम ये है कि मुझे आर तो पता है बट एच नहीं पता। डन, तो एच पता करना पड़ेगा। अब एच निकालने के लिए क्योंकि मुझे सीएसए ऑफ कोन पता है तो उसका फॉर्मूला लिख लेता हूं, CSA curved surface area of cone. देखिएगा ये फॉर्मूला होता है पाई आर एल, अब यहां पे भी आपको एच नहीं मिल रहा बट एल मिल रहा है। इस चीज का ध्यान रखना, आपको एल मिल रहा है। जो एल मिल रहा है कम से कम पहले वो निकाल लेते हैं। तो ये दो फॉर्मूले हमने यूज किए, यहां पे लिख देंगे एज वी नो, जैसा कि हमें पता है ये दोनों फॉर्मूले होते हैं। डन। इन दोनों फॉर्मूलों को अगर देखा जाए तो वॉल्यूम ऑफ टेंट निकालने के लिए एच की जरूरत है। वो एच मुझे मिलेगा सीएसए ऑफ कोन से। एक्चुअली सीएसए ऑफ कोन से आपको एल मिलेगा, फिर आप लगाए हुए पाइथो थ्योरम। चलो यूज कर लेते हैं, आपको बताते हैं कैसे। तो देखिए सीएसए ऑफ कोन का जो फॉर्मूला है वो है pi R L. Done, pi R L. तो यहां पे क्योंकि कोन की वैल्यू आपको सीएसए गिवन है 550, 550, 551 गिवन था, वैसे 551 गिवन था, उसमें से 1 मीटर स्क्वायर एरिया आपने हटा दिया था। तो 550 is equals to 22 by 7 multiplied with radius आपको बेस का दिया हुआ है क्या 7, मल्टीप्लाइड विथ आपको एल नहीं पता अभी, तो इस फॉर्मूले से एल निकालना है, निकाल लेते हैं। तो ये आ जाएगा 7 से 7 कैंसिल आउट और 550 divided with 22 which is equals to L की वैल्यू। ये एल की वैल्यू है। 11 से ऊपर नीचे सॉल्व कर लीजिए तो ये आ जाएगा 11 5 टाइम्स 55 0 और 11 2 टाइम्स इज 22, ये एल की वैल्यू है। तो एल की वैल्यू यहां पर आ गई 25 सेंटीमीटर। देख लीजिए मीटर दिए सेंटीमीटर दिए, तो सारे यूनिट मीटर में दिए हैं, हम भी यहां पे यूनिट मीटर लिखेंगे, तो यहां पर मीटर यूनिट आएगा। चलिए 25 मीटर आया, तो स्लेंट हाइट ऑफ कोन हमें मिल गई। सिंस हमें स्लेंट हाइट मिल गई तो यूजिंग पाइथो थ्योरम, यूजिंग पाइथो थ्योरम, और पाइथो थ्योरम कहती है कि स्लेंट हाइट जो एल है वो बेसिकली हाइपोटेन्यूज है, तो मैं कहूंगा एल का square is equals to base square plus height का स्क्वायर कोन के अंदर। एल की वैल्यू है 25, तो 25 का square is equals to radius आपको दिया था 7, तो 7 का स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर, यहां से आपको एच मिल जाएगा। एच स्क्वायर निकाल लेते हैं, तो एच स्क्वायर की वैल्यू आएगी 25 स्क्वायर माइनस 7 का स्क्वायर। आइडेंटिटी लगा देता हूं, तो ये आ जाएगा 25 plus 7 and 25 minus 7। Identity लगाइए A square minus B square, तो A plus B A minus B, यहां पे एच स्क्वायर की वैल्यू हमें मिलेगी, तो एच स्क्वायर की वैल्यू क्या मिलेगी, 25 प्लस 7 इज 30, 32, तो 32, 32 इंटू What 25 माइनस सेवन, पच्चीस में से सात गए तो पच्चीस में पांच गए बीस, बीस में से दो गए तो ये बचे अठारह, तो अठारह। डन। अब हाइट का स्क्वायर ये आ गया, ठीक है। एच की वैल्यू क्या आएगी, तो ये आएगा रूट के अंदर 32 मल्टीप्लाइड विथ 18। देखो मैं साथ साथ कैलकुलेशन भी सिखाता जा रहा हूं, तो आपको मल्टीप्लाई करके टाइम वेस्ट नहीं करना, आप यहीं पे इसके प्राइम फैक्टर्स निकाल दो। तो 32 के केस में 2 into two is four, four into two is eight, eight into two is sixteen, sixteen into two is thirty two, multiplied with two into nine is eighteen और 9 बनता है 3 इंटू थ्री से। डन। तो यहां से आपको h मिल जाएगा, हाइट लिख देते हैं। तो h मेरा क्या आया, एक पेयर टू, एक पेयर टू, एक पेयर टू, एक पेयर थ्री। तो two into two four, four into two eight, eight into three is twenty four. तो हाइट आ गई हमारी 24 मीटर की। कितनी आई है, 24 मीटर की, क्योंकि सारे यूनिट्स मीटर में चल रहे थे। क्वेश्चन समझ आ रहा है प्रॉपर तरीके से? नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। देखो सवाल देखना, सवाल में हमसे वॉल्यूम पूछा है, हमें सिर्फ बेस रेडियस दिया था, सीएसए दिया था। सीएसए का फॉर्मूला लगा के मैंने एल निकाला। एल निकालने के बाद हमने यहां पर एल निकालने के बाद उस एल का यूज किया है एच निकालने के लिए पाइथो थ्योरम से। एच निकल आया। अब मैं वॉल्यूम की तरफ जाऊंगा, तो एक शीट और ले लेता हूं। तो अब देखिए हम volume of cone, volume of cone के लिए फॉर्मूला है कितना, one by three pi r square h. तो one by three multiplied with twenty two by seven multiplied with radius हमें कितना दिया था, सेवन दिया था, तो सेवन, ठीक है, यहां पे सेवन डाल देते हैं, सेवन इंटू सेवन। और हाइट कितनी आई अभी पीछे, तो हाइट आई है ट्वेंटी फोर, यहां पे लिख दीजिए ट्वेंटी फोर, ये हाइट आई है। इसको सॉल्व करना है, तो सेवन से सेवन कैंसिल आउट, थ्री से ये twenty four cancel out, three eight times twenty four होता है, तो ये होगा twenty two into seven into eight. Done. और यहां पे सेवन इंटू एट क्योंकि फिफ्टी सिक्स होता है, तो ये फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी टू के साथ, तो यहां पे ये आ जाएगा टू इंटू सिक्स इज ट्वेल्व, ठीक है। देखिएगा फिफ्टी सिक्स बेसिकली ट्वेंटी टू के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो two into six is twelve, two into five is ten eleven cross, फिर वो ही आएगा एक सौ बारह, दो तीन दो एक, one two three two यूनिट, यूनिट क्या थी, यूनिट देख लेते हैं। चलो यूनिट मेरे ख्याल से मीटर्स में चल रही है सारी यूनिट, पीछे देख लेते हैं, ये सारी यूनिट मीटर में चल रही है, तो यहां पे हमारा आएगा मीटर स्क्वायर। देखिएगा ये आ जाएगा 1232 मीटर क्यूब। वॉल्यूम निकाला है आपने, तो वॉल्यूम ऑफ कोन आपका आ गया। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट प्लीज जरूर दीजिएगा आपको क्वेश्चंस की वैरायटी कैसी लग रही है। वैरायटी मतलब वैरायटी सॉल्व करवा रहा हूं, सारे क्वेश्चन डिफरेंट है। अब ज़्यादातर बच्चे इस चैप्टर से डरते हैं, उनको लगता है सर क्वेश्चन बहुत बड़ा पूछ लिया, मैडम ने बहुत लेंदी बना दिया। कुछ लेंदी कुछ मुश्किल नहीं है, फॉर्मूलों की नॉलेज होनी चाहिए बस। डन। बहुत जल्दी मैं आपके लिए फॉर्मूलों का डेरिवेशन लेकर आ रहा हूं कि इस चैप्टर में आपको जो जो फॉर्मूले यूज हुए हैं वो कैसे बने, ठीक है, तो उनकी वीडियोस बहुत जल्दी आप लोगों को मैं रिलीज करके दे रहा हूं। डन। तो यहां पे क्वेश्चन नंबर फोर्थ भी हमने कर लिया है सॉल्व। मूव करिए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। अगेन अब सिंपल सा सवाल है, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, find the volume of sphere. दो मार्क्स का सवाल, स्फीयर का वॉल्यूम बताइए। आपको यहां पे रेडियस दिया है क्या? हाँ दिया है, रेडियस आर मुझे गिवन है, लिख लेते हैं। मुझे क्या गिवन है, तो मुझे रेडियस ऑफ स्फीयर गिवन है। रेडियस ऑफ स्फीयर कितना दिया है, तो रेडियस ऑफ स्फीयर हमें दिया है 11.2 सेंटीमीटर। डन। अगेन हमें क्या निकालना है, टू फाइंड, टू फाइंड हमें वॉल्यूम निकालना है, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर। चलिए वॉल्यूम ऑफ स्फीयर। अब एज वी नो, जैसा कि हमें पता है कि स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है, तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर अगर मैं यहां पर लिखूं तो ये है four by three pi r cube. उठाओ वैल्यू, यहां सजा दो, सिंपल, और कुछ नहीं करना, ठीक है। चलिए वॉल्यूम निकाल लेते हैं, तो ये होगा four by three multiplied with twenty two by seven multiplied with r cube का मतलब रेडियस का क्यूब, मतलब आर तीन बार मल्टीप्लाई हो रहा है। आर तो हमें दिया 11.2, तो यहां पे आ जाएगा 112 अपॉन टेन, डेसिमल हटा दिया, ठीक है। तो एक बार आर, फिर एक बार आर, 112 बाय दस, फिर एक बार आर, 112 बाय दस। इसको सॉल्व करिए, सिंपल, ठीक है। तो देखिए सेवन वन टाइम से सेवन, बच्चा यहाँ पे चार फोर्टी टू, एकदम सेवन से ही जा रहा है। देखिए सेवन वन टाइम से सेवन, बच्चा चार forty two, seven six time से फोर्टी टू, हो गया सॉल्व, ठीक है। अब ये थ्री से कुछ भी कैंसिल आउट नहीं हो रहा, ऊपर नीचे कहीं भी, डन, ठीक है। तो टेन को छोटा छोटा कर लें तो फाइव से नहीं जाएगा, तो टेन को एज इट इज रहने दो, इसको मत छेड़ो। यहां पे हो जाएगा four into twenty two is eighty eight, multiplied with 16 into एक सौ बारह इंटू एक सौ बारह, तो 112 का स्क्वायर 16 मल्टीप्लाइड विथ 112 इंटू 112 अपॉन यहां पर 3 into thousand, ten into ten into ten is thousand. अभी इसको सॉल्व करना है, थोड़ा सा कैलकुलेशन है, बस ये कैलकुलेशन हम कर लेते हैं। चलो 88 इंटू 16 इसको बाद में करेंगे, 112 का स्क्वायर निकाल लेते हैं। तो 112 का अगर मैं स्क्वायर निकालूंगा तो ये आपका आ रहा है 1 into two, one into one, one into one, double cross, one into two, one into one, one into one, four four five two one. कितना आया? 88 multiplied with 16 multiplied with 12544, यही आया 12544। ठीक है, ये 112 का स्क्वायर आ गया। अभी 88 इंटू 16 करना है तो 88 इंटू 16 भी करके देख लेते हैं। ठीक है, तो 6 into eight, 6 into eight is what? तो 6 into eight is 48, 4 carry, 6 into eight is 48 plus 4 is 52 cross 8 8, तो 8 10, ये आया 9 14, चौदह सौ, चौदह सौ आठ। तो ये आ गया 1408 मल्टीप्लाइड विथ 12544, 12544। नीचे वाला 3000 अभी वैसे का वैसे ही चल रहा है, ठीक है, तो वो मैं अभी बाद में लिखूंगा। चलो यहाँ पे इसको हटा देते हैं और क्या आंसर निकल के आया फाइनली। और हमारा पूरा आंसर जो है ना वॉल्यूम सेंटीमीटर क्यूब में निकल के आएगा, ठीक है। <clears throat> तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। 1408 मल्टीप्लाई हो रहा है किसके साथ? 12544 के साथ, 12544 के साथ। तो 4 into eight is 32, 2 3 carry, 4 into eight is 32, ठीक है, और ये प्लस 3 तो 35, 3 carry, 5 into eight is 40, 43, 4 carry, 2 into eight is 16, 20, 2 carry, ये आ गया क्रॉस, फिर डबल क्रॉस, ये पूरा जीरोस की लाइन है। Done. 4, 4 into four is 16, 16 का 6 carry 1, 4 into four is 16, 17, 17 का 7 carry 1, 4 into five is 20, 21, 2 carry, 4 into two is 8, 10, 10 का 0 carry 1, 5, triple cross. Done. 1 4 times, 1 4 times, 1 5 times, 1 2 times, 1 1 times, ये आ गया 2 5 9, और यहां पर 10 11, 11 का एक कैरी 1, 5 और 6, यहां पर 6, ये आएगा 7, 5 और 2 7, और ये आया इतना, तो 176619। ये सब हटा के मैं यहाँ पर एक सिंगल वैल्यू लिख देता हूँ और वो आ रही है 17661952।
डन। ये पूरी चीज यहां से हटा दीजिए। चलिए अपॉन थ्री थाउजेंड, तो ये अपॉन थ्री इंटू थाउजेंड। अब थ्री से अगर मैं ऊपर पूरा कैंसिल आउट करता हूं तो ये हमारी वैल्यू कितनी आएगी, थ्री फाइव टाइम्स इज फिफ्टीन, ठीक है, देन ट्वेंटी सिक्स बचा, थ्री एट टाइम्स इज ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सिक्स बचा, थ्री एट टाइम्स इज ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी वन बचा, थ्री सेवन टाइम्स इज ट्वेंटी वन, नाइन, थ्री थ्री टाइम्स इज नाइन, थ्री वन टाइम्स इज थ्री, ट्वेंटी टू बचा, थ्री सेवन टाइम्स इज ट्वेंटी वन, पॉइंट, ठीक है, थ्री थ्री टाइम्स इज नाइन, अगेन थ्री थ्री टाइम्स इज नाइन। ऐसे ही कहानी चलती रहेगी। हम अगर अपॉन थाउजेंड को देखें तो यहां पर मैं कहूंगा इसका आंसर आएगा फाइव डबल एट सेवन, ठीक है, और नीचे का thousand point three one seven three three something. तो मैं कहूंगा जो अप्रोक्सीमेट आंसर निकल के आएगा वो कुछ इसके आसपास निकल के आएगा। यहां पे मैं लिख देता हूं अप्रोक्स, ठीक है, और ये यूनिट आ जाएगा इसका कितना, सेंटीमीटर क्यूब। तो ये आपका आंसर है। दो या ढाई मार्क्स, इससे ज्यादा का सवाल नहीं है। थोड़ा सा कैलकुलेशन में हो सकता है वो आपको फंसाए, ठीक है। तो four by three pi r cube हमने फॉर्मूला यूज किया। आप चाहते क्योंकि डेसिमल में चल रहा था तो थ्री पॉइंट वन फोर को इसके साथ मल्टीप्लाई करते तो एक सौ बारह का क्यूब निकालते, अब उसके लिए आइडेंटिटी यूज कर लेते, ठीक है। हो सकता था थोड़ा आसान और कैलकुलेशन, मैंने आपको एक हिंट दे दी है, एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू आपको निकालना बता दिया। टोटल पांच क्वेश्चन हमने कर लिए हैं, सेवन क्वेश्चंस हम यहां पर लेकर आए हैं। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। तो ये रहा question number six. A shot put is a metallic sphere. क्या बोला है? शॉट पुट आपने देखा होगा एक बॉल टाइप होती है, ऐसा लेके एथलीट गोल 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 घूमते हैं ऐसे ऐसे करके, और फिर वो हवा में फेंकते हैं। तो ये जो शॉट पुट एथलेटिक्स यूज करते हैं ये एक मेटालिक स्फेयर है, एक लोहे का पूरा बना हुआ स्फेयर है, बॉल है, गेंद है, वो हमें समझाया है, जिसका रेडियस 4.9 सेंटीमीटर का है। If the density of the metal is 7.8 gram per centimeter cube, अगर उसकी डेंसिटी हमें पता है कि हर एक सेंटीमीटर क्यूब जो है 7.8 ग्राम्स का है, तो आप बताइए टोटल कितने वेट होगा। और वेट जब भी बताएंगे यहां पे केजी में कोशिश करिएगा मास बताने की, ठीक है, निकाल लेते हैं क्योंकि वैल्यू बड़ी आएगी तो हम केजी में आंसर दे देंगे। चलो मैं देखता हूं, यहां पे बताता हूं आपको। देखो ये मेरा स्फेयर है जिसका रेडियस मुझे नोन है, तो रेडियस क्योंकि 4.9 सेंटीमीटर का दिया है तो हम यहां लिख लेते हैं 4.9 सेंटीमीटर का radius. If the density of the metal is, मुझे क्या क्या गिवन है, तो मुझे रेडियस ऑफ स्फीयर गिवन है, radius of shot put, done. ये दिया है 4.9 सेंटीमीटर रेडियस। आगे मुझसे क्या बोला है, वेट, उसकी डेंसिटी दी है। If the density of the metal is 1 centimetre cube, density हमें दी है, कितनी दी है कि हर एक सेंटीमीटर क्यूब में यहां पर 7.8 ग्राम्स वो कैरी करता है, ठीक है, ये हमें गिवन है। Find the mass, to find, to find mass of shot put, mass of shot put. चलिए ये हमें बोला है। चलिए यहां पर अगर हम मास की तरफ जा रहे हैं और सेंटीमीटर क्यूब में 7.8 ग्राम होता है, दैट मीन्स हमें सेंटीमीटर क्यूब में टोटल वॉल्यूम बॉल की देनी है। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर देख लेते हैं, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, और वॉल्यूम ऑफ स्फीयर में जब मैं जाऊंगा तो ये होगा four by three pi r cube. Done. Radius उठाइए, यहां सब्सटीट्यूट कर दीजिए, चलो कर लेते हैं। तो ये होगा four by three multiplied with twenty two by seven multiplied with radius में जाऊंगा तो forty nine upon ten, forty nine upon ten and forty nine upon ten, यही होगा। डन, ठीक है। सेवन से फोर्टी नाइन गए सेवन टाइम्स, ठीक है, और कुछ नहीं। तो यहां पे ये आएगा four into twenty two is eighty eight multiplied with seven multiplied with forty nine का स्क्वायर अपॉन थ्री इंटू थाउजेंड। वही कहानी आ गई, दोबारा कर लेते हैं। Eighty eight into seven is seven into eight is fifty six, five carry, seven into eight is fifty six plus four is sixty and sixty one, तो six one six multiplied with forty nine का स्क्वायर, फोर्टी नाइन का स्क्वायर इज फिफ्टी माइनस वन का होल स्क्वायर निकाल लो, तो ये आएगा फिफ्टी का स्क्वायर प्लस वन का square minus two into fifty, done, into one. Identity लगाते हैं तो फिफ्टी का स्क्वायर होगा five into five is twenty five, double zero plus one minus one fifty, यही होगा। तो ये होगा टू फाइव जीरो वन में से माइनस वन फिफ्टी कर दीजिए, तो ये एक यूनिट प्लेस पे दस में से पांच गए पांच, चार में से एक गया तो ये आया तीन, ठीक है, और दो, टू थ्री फाइव वन, तो फोर्टी नाइन का स्क्वायर होगा टू थ्री फाइव वन।
अपॉन थ्री, तो यहां पर थ्री इंटू थाउजेंड, डन। अभी थ्री से कैंसिल आउट कर लेते हैं, तो थ्री टू टाइम्स is six, zero, three five times is fifteen point three, दो सौ पांच इंटू तीन, तो दो सौ पांच को टू थ्री फाइव वन के साथ मल्टीप्लाई कर दो। टू थ्री फाइव वन के साथ जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा दो सौ पांच को, तो five one times, five five times, five three times, five two times, cross cross cross, double cross, two into one is two, two into five is ten, ten का zero carry one seven, two into two is four, पाँच पाँच नौ एक आठ चार। तो यहां पर जो हमारा आंसर निकल के आया है वो वॉल्यूम निकल के आया है फोर एट वन नाइन, ठीक है, four eight one point nine five three five five approximately इतना। तो मैं क्या बोल रहा हूं यहां पे देखिएगा, ये रफ वर्क अगर मैं हटा दूं तो ये हमारा वॉल्यूम निकल के आया है स्फेयर का, अप्रोक्सीमेट वैल्यू है ये, अप्रोक्स लिख देता हूं। और इसका यूनिट जो पूरा निकल के आया है वो सेंटीमीटर क्यूब में निकल के आया है, in centimetre cube. Volume of shot put, volume of sphere, तो ये समथिंग 482 के आसपास आया है। डन। अभी 482 क्योंकि एक सेंटीमीटर क्यूब में 7.8 ग्राम होता है, तो टोटल अगर ग्राम्स की तरफ मैं जाता हूं तो एक शीट लेके देखना, क्योंकि वन सेंटीमीटर क्यूब में 7.8 ग्राम उन लोगों ने दिया है, यही दिया 7.8 ग्राम। हमारा जो टोटल वॉल्यूम आया, अगर मैं उसकी तरफ जाऊं तो मेरा टोटल आया 482 सेंटीमीटर क्यूब, इसमें कितने ग्राम्स होंगे? अप्रोक्सीमेट वैल्यू 482 के आसपास आई है। 482 वॉल्यूम ऑफ स्फीयर में अगर मैं देखता हूं तो ये हो जाएगा 482 मल्टीप्लाइड विद 7.8 ग्राम्स में आंसर आएगा। कर लेते हैं 482 एंड 78 को, तो 2 into eight is sixteen, eight into eight is sixty four, sixty five, six carry, four into eight is thirty two and thirty eight cross seven into two is fourteen, carry one, seven into eight is fifty six, fifty seven, five, seven into four is twenty eight, twenty nine, thirty और थर्टी थ्री। तो यहां पे ये छह आया, पांच और चार नौ आया, सात और सात चौदह, पंद्रह, पंद्रह का पांच कैरी वन, छह और सात थ्री। तो ये समथिंग जो आंसर आया है ग्राम्स के अंदर वो आया three seventy five nine point six grams.
डन। ये रफ वर्क हटा देता हूं। यस, ये ग्राम्स में आया। अगर हम केजी की तरफ मूव करते हैं तो हमसे मास पूछा, therefore mass would be, mass would be grams को अगर मैं केजी में जाता हूं, क्योंकि एक केजी में एक हजार ग्राम होते हैं और इस ग्राम को अगर मैं कन्वर्ट करूंगा तो डिवाइड बाय थाउजेंड कर दो, अप्रोक्सीमेटली फोर के आसपास आपका आंसर आएगा three point seven five nine six KG. ये आपका इस शॉर्ट पुट का वेट आएगा, मास आएगा। डन। तो इस प्रकार से हमें ये क्वेश्चन सॉल्व करना था जो कि हमारे सामने था क्वेश्चन नंबर सिक्स। लास्ट सवाल इस वीडियो का ये रहा आप लोगों के सामने। अगेन एक सिंपल सवाल, देखिए क्या बोल रहा है। A hemispherical bowl has a radius of three point five centimeter. ये कह रहा है आपके पास एक हेमिस्फेरिकल बाउल है, ये रहा हेमिस्फेरिकल बाउल। इस हेमिस्फेरिकल बाउल के अंदर रेडियस आपको गिवन है आर, कितना 3.5 सेंटीमीटर का। What would be the volume of water it would contain? तो मुझे वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर निकालना है, वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर हमें निकालना है। अब देखो वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर आपको फॉर्मूला बहुत क्लियर होना चाहिए, क्योंकि वॉल्यूम ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला होता है four by three pi r cube. तो अगर हम वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर में जाएंगे तो हमने बॉल को आधा काट दिया है, इसका मतलब फोर बाय थ्री जो है वो फ्रैक्शन बन जाएगा टू बाय थ्री। तो यहां पे वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर हो जाएगा two by three pi r cube. आपको अभी कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ वैल्यूज को उठाना है, यहां रखना है, सिंपल करिए। देखिए वॉल्यूम कितना आया, तो वॉल्यूम हमारा निकल के आया इस हेमिस्फीयर का two by three multiplied with twenty two by seven multiplied with r का क्यूब, मतलब thirty five by ten multiplied with thirty five upon ten multiplied with thirty five upon ten, और ये पूरी चीज सेंटीमीटर क्यूब में निकल के आएगी। चलो सॉल्व कर लो। Seven five times is thirty five, seven five times is thirty five, five से टेन कटा टू टाइम्स, तो ये टू कैंसिल आउट हो गया, डन। फिर five seven times is thirty five, five two times is ten, इस टू से ट्वेंटी टू गया इलेवन, सिंपल था, ठीक है। अभी क्या क्या बचा तो हम देख लेते हैं। हमारे पास वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर में जो चीजें बची हैं वो दिख रही हैं हमें eleven into seven, eleven into seven into thirty five ऊपर न्यूमरेटर में। डिनोमिनेटर में हमें दिख रहा है थ्री इंटू टेन, तो यहां पर आएगा थ्री, ठीक है, और क्या बचा है, टेन बचा है, ये रहा टेन।
हम चाहें तो इसको अभी 5 से और छोटा कर सकते हैं, चलो कर लेते हैं। 5 7 टाइम्स इज 35, 5 2 टाइम्स इज 10, और कुछ नहीं। तो 11 into forty nine, 11 into forty nine upon 3 into 2 is 6। तो ये आंसर हमारा आएगा 49 क्रॉस, डन, यहां पे क्रॉस 49, तो ये आ गया 9 13 5, 539, तो ये आ गया 539 अपॉन 6। ये पूरी यूनिट्स जो आएंगी ये आपकी निकल के आएंगी सेंटीमीटर क्यूब में, क्योंकि हमें दिया भी वही था। तो ये सेंटीमीटर क्यूब हमारा वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर आया। आप चाहें तो डेसिमल में आंसर दे दीजिए, देखिए डेसिमल में क्या आंसर आएगा वो भी देख लीजिए। 6 5 times is 30, 6 6 times is 36, 7 6 7 times is 40, 6 into 8 is 48, 6 into 9 is 54। तो 6 into 8 is 48। Done, 5 बचा 59, 59, 6 9 times is 54। Done, बचा अगेन 59 में से 54 गए तो 5 बचा, डेसिमल 50 आया। 6 8 टाइम्स इज 48, बचा 2, 20, ठीक है 20। अब 6 के टेबल में 20 देखूं तो 6 3 टाइम्स होता है 18, ठीक है, और ये कहानी कुछ अप्रोक्सीमेटली इतनी ही चलती रहेगी। ये पूरी कहानी आएगी सेंटीमीटर क्यूब में अप्रोक्सीमेट, ये वैल्यू 89.83 या 90 के आसपास आपका जवाब है। इस प्रकार से आपने इस हेमिस्फेरिकल बाउल जिसका रेडियस 3.5 सेंटीमीटर था उसका वॉल्यूम निकाल के दे दिया। डन। चलिए, तो टोटल हमने आज की वीडियो में 7 क्वेश्चंस देखे हैं। definitesuccesspathshala के इस प्लेटफॉर्म पे आपको आपके Abhishek Sir द्वारा, ठीक है, प्रॉपर तरीके से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं। Chapter surface area and volume से मैंने आपको मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो दिए। डन। पार्ट 1 में मैंने 5 क्वेश्चन कराए थे, पार्ट 2 जो अभी आप लोग वॉच कर रहे थे इसमें 7 क्वेश्चंस हमने किए। आप इन दोनों वीडियोस को जरूर देखें। अगर आप में से किसी ने भी अभी तक पार्ट 1 वॉच नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, देखना मत भूलिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, क्योंकि पॉइंट ऑफ व्यू एग्जाम का रखते हुए हमने इन पेपर को तैयार किया, मतलब इन क्वेश्चंस को तैयार किया है। तो 9th क्लास स्टूडेंट्स वीडियोस को जरूर वॉच करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके।
और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। definitesuccess pathshala या definitesuccess ऑफलाइन इंस्टीट्यूट के बारे में अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आपके पास फ़ोन नंबर्स अवेलेबल हैं, स्क्रीन पे आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, आप एकदम कॉल करें, एडमिशन्स ओपन हैं और आपको नेक्स्ट सेशन के लिए तैयार कराएंगे हम लोग। प्रॉपर तरीके से ऑफलाइन बैचेस भी अवेलेबल हैं, ठीक है। और आज तक का बेस्ट रिकॉर्ड हमारे पास भोपाल में अवेलेबल है। तो जानिए हमारे बारे में, चैनल को लाइक करिए जितना ज़्यादा हो सके, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहां पे एक नए टॉपिक के साथ मैं आपको मिलूंगा। अपना ध्यान रखो, बाय एंड टेक केयर।